Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ UKG Class के लिए this, that, these and those. तो हमें बच्चे को ग्रामर में UKG Class में ये सब चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। This हमारा होता है यह या फिर ये, That होता है वह, वे, These यह वे और Those वह वे। तो This हमारा होता है सिंगुलर और These होता है हमारा प्लूरल। ऐसे ही That होता है हमारा सिंगुलर और Those होता है हमारा प्लूरल। This यानी कि जब हम किसी भी सिंगल चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो हम क्या यूज़ करेंगे, This. और अगर हम एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पे These. और That सिंगुलर है और Those प्लूरल है। तो discuss these words on daily basic with kids. आप बच्चों को जब भी घर पे पढ़ाएंगे तो उनके साथ घर में रखे सामान को एग्जाम्पल के तौर पे यूज़ करते हुए आप बच्चों को बता सकते हैं। This और That का Use करते हुए हमें ऑलवेज बच्चे को बताना है कि इज़ का Use करना है और These और Those के लिए हमें आर का Use करना है। This और That हमारा है सिंगुलर और These और Those यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो हम These और Those लगाएंगे और आर का Use करेंगे। आगे है यहाँ पे T H I S this. This माने यह, यानी कि कोई भी चीज़ आपके पास रखी हुई है, इसका मतलब होता है यह या फिर ये। तो ये आइसक्रीम जो है वो बिल्कुल पास में है, तो पास में है तो हमने क्या Use किया, This is an ice cream. यहाँ पे हमने एक प्लेट ड्रॉ की है और उसके लिए हमने Use किया है This is a plate. अब यहाँ पे हमने एक बनाई है कैंडी, और कैंडी या फिर लॉलीपॉप आप इसको कह सकते हैं, वो जो है बिल्कुल ब्लैंक के पास में है, यानी कि इसके बिल्कुल पास में है। तो हमें यहाँ पे क्या Use करना है, This, T H I S. यहाँ पे बुक भी जो है वो पास में बनी हुई है, तो this is a book, this is a balloon. तो जो भी चीज़ आपके पास में होगी उसके लिए आपके बच्चों को बताना है This, और दूर के लिए हमें Use करना है That. That का एग्जाम्पल देख लेते हैं। That is a bus. Bus जो है वो काफ़ी दूर बनाई है हमने, तो उसके लिए हमने Use किया That. और यहाँ पे हमने बनाई है eye, that is an eye. An हमने इसलिए लगाया क्योंकि ई हमारा जो वॉवल है इसलिए यहाँ पे एन लगाया है, तो ये भी दूर है तो इसलिए हमने Use किया है That. तो चलिए इन फिल द ब्लैंक्स को हम कंप्लीट कर लेते हैं। बॉल हमारी दूर है तो यानी कि हमें बच्चे को बोलना है यहाँ पे आएगा That is a ball.
पेन भी दूर है तो that is a pen, that is a tree. तो ये चीज़ें बताने के बाद आपको बच्चे को एक कॉमन वर्कशीट बना के देनी है This और That के लिए, ताकि उनको अगर कोई भी डिफ़िकल्टी हो रही हो तो वो क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ब्लैंक के पास में कैप है तो उसके लिए हमें क्या यूज़ करना है, This. तो उसके लिए हम लिखेंगे यहाँ पे This. और यहाँ पे ब्लैंक है और हमारी जो काइट है वो दूर है, दूर है यानी कि That आएगा, that is a kite. Fan भी हमारा दूर है, that is a fan. Butterfly हमारी बिल्कुल फिल इन the blanks के पास में है तो यहाँ पे आएगा This, यानी कि जो चीज़ पास में है उसके लिए हम बोलेंगे This और जो चीज़ दूर है उसके लिए हमें बोलना है That. बैट हमारा पास में है तो हम बोलेंगे This is a bat. तो चलिए कुछ क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं यहाँ पे। तो This का हम पहले देखेंगे, what is This. आप इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो बच्चों के साथ घर में यूज कर सकते हैं। What is This, bucket है यहाँ पे और बकेट जो है पास में बनी हुई है तो बच्चा क्या कहेगा, This is a bucket. What is this, butterfly. और बटरफ्लाई दूर है कि पास में है? पास में है ना बच्चों, तो This is a butterfly. अगर यही बटरफ्लाई दूर होती तो हम बोलते हैं That is a butterfly. तो चलिए That का देख लेते हैं। What is That, यानी कि दूर है, That is a flower. ये व्हील हमने दूर बनाई है। What is that, that is a wheel. तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे These के बारे में। इससे पहले हमने This और That पढ़ा है। तो These are balloons. Balloons these क्यों लगाया हमने, क्योंकि एक से ज़्यादा हैं, और बैलून्स इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पे कितने बैलून्स हैं, वन टू थ्री। अब यहाँ पे है कप बनाए हैं हमने, These are cups. यहाँ है books, these are books. These हमने क्यों लगाया यहाँ पे, क्योंकि पास में बनी हुई है। देखो These are ice cream, बिल्कुल पास में है तो these are ice cream. Are हमने इसलिए यूज किया है क्योंकि ये प्लूरल फॉर्म है, यानी कि एक से ज़्यादा है और प्लूरल फॉर्म है, इसलिए हमने यहाँ पे आर का यूज किया है। अब हम बात करेंगे Those की। Those are flowers. Those माने वह या वो, वो वाले फ्लावर्स हैं, दूर हैं फ्लावर्स, तो हमने यूज़ किया Those, और आर हमने यूज़ किया क्योंकि ये प्लूरल फॉर्म है, एक से ज़्यादा है इसीलिए। Those are balls, ball दूर हैं, बॉल्स दूर हैं, तो हमने बोला Those are balls. अब यहाँ पे हम देखते हैं ये बनाए हमने बैट और दूर हैं तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, Those are bats.
Those are pens. अब यहाँ पे हम एक कंबाइंड वर्कशीट बनाएंगे जिसमें This, That, These और Those के बारे में हमें बच्चे से पूछना है। तो यहाँ हमने लिखा है एक बैलून यहाँ पे पास में है और एक बैलून है दूर, तो This is a balloon क्योंकि बिल्कुल पास में है, और ये दूर है तो हम बोलेंगे That is a balloon. तो ये हो गया हमारा This और That का कंसेप्ट। अब है These are balloons, पास में है तो These आएगा, आर इसलिए यूज होगा क्योंकि ये प्लूरल फॉर्म है। Those are balloons, ये कितने बैलून्स हैं? वन टू थ्री, यानी कि बहुत सारे बैलून्स हैं। तो यहाँ पे हमने लगाया Those are balloons. नीचे देखिए यहाँ पे है एप्पल की हमने एक पिक्चर ड्रॉ की है। This is an apple, an हमने यूज किया है क्योंकि ए हमारा वॉवल है। That is an apple. These are apples, ये बहुत सारे एप्पल्स हैं। एंड Those are apples, वो बहुत सारे एप्पल्स हैं। यह एप्पल है, वो एप्पल है, ये बहुत सारे एप्पल हैं। एंड Those are apples, वो बहुत सारे एप्पल्स हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। इस टॉपिक को आप UKG Class के बच्चे और 1st Class के बच्चों के साथ यूज़ कर सकते हैं। मैंने बहुत ही ईजी वे में बताई हैं ये सारी चीज़ें, तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आपको पसंद आती है तो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, thanks for watching.